मौज एप्लीकेशन पर लाइव आने वाला हर क्रिएटर एक ही दिमाग में ऑप्शन रखता है कि हम कैसे अपनी Audiance को बिल्ड कर सकते हैं, कैसे अपनी Audiance को Increase कर सकते हैं, क्योंकि Audiance आपकी एक टाइम के बाद ख़त्म हो जाती है। आज हम इसी चीज़ के ऊपर थोड़ी सी पावरफुल इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे, जिससे आप ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ भी पाएंगे और इससे आप ग्रोथ भी कर पाएंगे अपनी लाइफ में। टॉपिक को शुरू कर लेते हैं। जो लोग हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें दोस्तों। और किसी भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन के लिए यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर आ जाओ, रेगुलर अपडेट आपको यहीं पर मिलती है और रोज़ सुबह हम 10 बजे लाइव भी आते हैं इंस्टाग्राम पर। हम यहाँ पर मौज एप्लीकेशन की बात करें उससे पहले आपको बताऊं कि भाई नया Roast Video आ चुका है, आप लोगों का बहुत बहुत प्यार भी मिला है, जाकर देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है मैंने इसका। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला और आप लोगों ने एक लाख सब्सक्राइबर वहां भी कंप्लीट कर दिए हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोगों का। Thank you very much to all of you. हम यहाँ पर मौज एप्लीकेशन की बात करें, टॉपिक समझाऊं उससे पहले आप लोगों को ही थोड़ा सा बता देता हूं कि मौज ने अपनी लाइव में Audiance को बिल्ड करने के लिए बहुत सारे प्रोपेगेंडा निकाल रखे हैं, जिसमें से आप अगर सही पकड़ लो तो आप इसको नैया पार करा सकते हो। कैसे? आप लोग ये समझें कि हमारी लाइव के अंदर जो Audiance हमें दी जाती है, जो शुरू शुरू की Audiance होती है, वो हमें मिलती है हमारी ऑनबोर्डिंग प्रोसेस से। ऑनबोर्डिंग प्रोसेस क्या होता है? जब आप लाइव जाते हैं तो सबसे पहले मौज क्या करता है, आपकी जितनी भी इंटरेस्टिंग जो फॉलोअर्स हैं आपकी लाइव में कभी पहले आए हों या आपकी प्रोफाइल पर जुड़े हुए हैं, आपके फॉलोअर्स हैं, सबसे पहले उनके पास नोटिफिकेशन भेजता है। उस नोटिफिकेशन पर जितने ज़्यादा लोग जुड़ जाते हैं वो आपकी लाइव में आ जाते हैं। अब आपकी लाइव में आने तक का तो सफ़र यहीं तक समाप्त होता है। इसके बाद मौज आपकी लाइव को ऑनबोर्डिंग करता है। ये आपके लाइव के Audiance पर ही निर्धारित है। नहीं समझ में आया? आप ऐसे समझें, अगर आपकी लाइव में दस लोग आते हैं और वो दस के दस आपकी लाइव में बने हुए हैं तो मौज रिकमेंड करता है कि इसकी लाइव में कुछ अच्छा चल रहा है। ये मैं आपको बाद में बताऊंगा कि क्या अच्छा चल रहा है। अभी मैं आपको ये बताता हूं कि अगर वो दस के दस किसी भी तरह से टिके हुए हैं आपको, तो मौज ऑनबोर्डिंग प्रोसेस शुरू करता है आपकी लाइव को लेके, आपकी लाइव को और ऊपर डालता है। ऊपर डालने का मीन्स कि अब आपकी लाइव टॉप टेन के अंदर आ रही है, यानी कि टॉप टेन में से लोग जितने भी मौज के क्रिएटर्स हैं, अगर वो लाइव वाला बटन ओके कर रहे हैं तो जहां पर आपको पहली लाइव दिख रही है, दूसरी दिख रही है, तीसरी दिख रही है, चौथी पांचवी लाइव में आपका नंबर होगा अगर आपकी Audiance रुक रही है। ये नए क्रिएटर्स भी अगर आपकी लाइव में जुड़ रहे हैं तो मौज उसको और ऊपर भेजता है। अब आपका एक टाइम पर नंबर वन आ जाता है लाइव, यानी कि कोई भी हिंदुस्तान के अंदर में से मौज खोलेगा इंडिया के अंदर तो सबसे नंबर वन पे आपकी लाइव चलेगी। ये होता है ऑन प्रोसेस जो मौज कर रहा होता है, इसको प्रमोशन भी कहते हैं, मौज की तरफ से करता है अगर आपकी Audiance आपके साथ टिकी हुई है तो।
ये तो सवाल हो गया कि आपकी बिल्ड क्वालिटी कैसी जा रही है, अब आपकी इंक्रीजमेंट कैसी हो रही है मौज की तरफ से। मौज ने तो अपना काम कर दिया, अब आता है काम आपका। ये अहम रोल है। कैसे अहम रोल है भाई? मौज पर जो 10 बंदे आपके टिके हुए थे शुरू में, आपने कुछ ना कुछ गेम ऐसा खेला है कि वो 10 टिके रहे। आपने सब लोगों के लाइव में नाम लेने हैं ताकि उन लोगों को लगे कि हाँ भाई मेरी एक रिस्पेक्ट हो रही है इसकी लाइव के अंदर। आप लोगों ने सभी नाम के साथ कुछ ना कुछ खेल खेलना है। खेल इन द सेंस आप कोई भी गेम खेल सकते हो, अंताक्षरी खेलो या लोगों से तरह तरह के नाम पूछो, किसी भी नाम की स्पेलिंग्स आप कर सकते हो या उनकी रूटीन पूछ सकते हो, अपना रूटीन शेयर कर सकते हो, उनकी कुछ कहानियां सुन सकते हो उनको लाइव में बुला बुला के। इससे आपकी Audiance को लगता है कि भाई ये हमारे टच है, ये दिल से दिल जोड़ने वाला बंदा है, बंदा आपकी लाइफ में रुकेगा। अगर ऐसे ही वो रिकमेंड करना शुरू कर दे दो चार लोगों को कि यार इसकी लाइफ में जाओ, ये एंटरटेन करता है बंदा, जोड़ता है, दिल की बात करता है, अच्छी नॉलेज देता है, तो वो बंदे भी आपके साथ जुड़ते हैं। जब ये सारा प्रोसेस चल रहा होता है तो ये मौज को पता लग रहा होता है, मौज हर एक चीज़ को मॉनिटर कर रहा होता है। मौज ऐसे ही आपकी प्रमोशन को शुरू कर देता है, आपकी लाइव को ऑनबोर्डिंग प्रोसेस में ले जाता है और इसी की बदौलत आपके लाइव में इंक्रीजमेंट बढ़ जाती है। एक तो तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका इसमें क्या है, आप जब भी लाइव जाते हो, लाइव जाते वक्त आप बताते भी रहो कि भाई मेरा रोज़ का टाइम है लाइव जाने का, मैं रोज़ इतने बजे लाइव आता हूँ, और आप उस वक्त लाइव आया करो। रोज़ जाओ या दिन के 4 बजे जाओ या दिन के 6 बजे, दिन में 10 बार जाओ, लोगों को पता होना चाहिए कि आप इस इतने टाइम लाइव आते हो। अब आप उसके लिए भी क्या करोगे, मौज ने ऑफिशियल उसके लिए भी अनाउंस कर रखा है। आप यहाँ पर शेड्यूल कर सकते हो अपनी लाइव को। लाइव शेड्यूल करने से ये होता है कि आपकी Audiance जब भी आपकी प्रोफाइल पर टच करती है, वहाँ उसको पता लगता है कि भाई ये बंदा लाइव आने वाला है, इसका इतने बजे का टाइम है लाइव आने का। ऐसे आप अपनी लाइव को बिल्ड कर सकते हो। बस एक यही तरीका है। अगर आप अपनी Audiance को समझ पा रहे हो तो जाहिर है आपकी Audiance आपको समझने के लिए बैठी है। अगर इतना सब कुछ हो रहा है तो ये बहुत बड़ी चीज़ है आपके लिए और आप इससे बहुत अच्छी इंक्रीजमेंट कर सकते हो, लाइव में अपनी Audiance को बहुत अच्छे से बिल्ड कर सकते हो। इससे बढ़कर पूरे यूट्यूब पर आपको कोई नहीं बता सकता। ये मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है और मैंने जब इसको माना, जब मैंने इस पर काम करा, तो आज मुझे लोगों का इंक्रीजमेंट दिखता है। मैंने खुद भी अपना इंक्रीजमेंट देखा है, तो मैंने अपने एक्सपीरियंस पर ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करी है। आज मैं इंस्टा पर लाइव आता हूँ क्योंकि मुझे अब इंस्टा पर ग्रोथ चाहिए, इस वजह से मैं रोज़ इंस्टाग्राम पर लाइव आता हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन में उठाकर फॉलो कर लेना, यहाँ पर भी आप लाइव जुड़ सकते हो मेरे साथ। बस ऐसे ही काम करना है। अगर आप लोगों को ये नॉलेज पूरी अच्छी लगी हो तो भाई एक लाइक कर देना। आज हमारी इसमें बहुत मेहनत हुई है ताकि आप लोगों को सरल शब्दों में बताऊँ, बस यही प्रयास मेरा रहता है। आज के लिए बस इतने ही दोस्तों, जय हिंद।